नमस्कार, A10 News देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ आदित्य राजपूत। आज वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे है जो कि पूरे देश भर में जो है वो मनाया जा रहा है और आज हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं जम्मू के सीनियर जर्नलिस्ट Sohail Kazmi जी। इनसे हम बात करते हैं। सर, पहले तो बहुत बहुत स्वागत है और मुबारकबाद है आपको कि आज प्रेस फ्रीडम डे जो है वो मनाया जा रहा है।
आपको भी बहुत बहुत मुबारक है सर, हमारी पूरी बिरादरी को मुबारक है। जो लोग इससे जुड़े हुए हैं, जो लोग प्रिंट इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के साथ किसी न किसी लिंक में हैं, उन सबको बहुत बहुत मुबारक है।
जी सर, आज के दिन में क्या कहना चाहेंगे खासकर उन जर्नलिस्ट के लिए जो कि अभी नए नए इस फील्ड में आ रहे हैं?
देखिए, नए जर्नलिस्टों के लिए एक ही बात कहना चाहूँगा, ये बहुत पायस और बड़ा नोबल प्रोफेशन है। इस प्रोफेशन की इज्जत रखिए और इस प्रोफेशन में आने से पहले सौ बार सोचिए, क्योंकि सबकी नज़र आप पे रहेगी। तो बिल्कुल आप किसी न किसी सीनियर को अपना गाइड बनाएं, अपना टीचर बनाएं, उससे सीखें और जब भी कुछ चीज़ रिपोर्ट करें सारे फैक्ट्स फिगर्स को देख के फिर अपनी स्टोरी पे काम करें। सिर्फ माइक उठाना और टीआरपी लेने के लिए जर्नलिज्म में एंट्री मत करें, क्योंकि हमें ज़रूरत है अच्छे जर्नलिस्टों की, समाज को भी और मुल्क को भी। और मुल्क तभी बनता है जब अच्छा पॉजिटिव, कंस्ट्रक्टिव, ट्रांसपेरेंट और hard working journalist national building में अपना काम करते हैं, तभी मुल्क आगे बढ़ता है और ग्लोरीफाई होता है।
जी तो सर, शायद जो कुछ जर्नलिस्ट हैं या फिर जो लोग हैं उनको पता नहीं होगा कि वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे क्यों मनाया जाता है, ज़रा आप थोड़ी रोशनी डालेंगे इस पर?
देखिए, 1993 में यूएन कन्वेंशन में, जनीवा में यूनाइटेड नेशंस की एक करारदाद में ये दिन को मनाए जाने की शुरुआत की गई थी मई 1993, और आज पूरे 30 साल हो गए हैं वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे को मनाने की। जैसे कि हम कोई ना कोई दिन मनाते हैं, किसी ना किसी तरह का दिन मनाते हैं, तो उसी तरह प्रेस वालों के लिए भी, क्योंकि पूरी दुनिया आज मानती है कि बिना प्रिंट इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के कोई भी नेशन जो है उसकी सही रहनुमाई जो है दुनिया में नहीं हो पाती है। और प्रेस जो है, जो मीडिया है, जिसको आप मीडिया बोलते हैं, फोर्थ पिलर ऑफ डेमोक्रेसी बोलते हैं, वो एक ब्रिज है और बड़ा स्ट्रॉन्गर ब्रिज है between all the spectrum of society, all the sectors of society. और वो uh, हर वो काम करता है जो समाज की त्रुटियों को उजागर करता है और समाज अच्छा बने, समाज में अच्छी चीज़ें इंट्रोड्यूस हों और गवर्नेंस में भी जो चीज़ें त्रुटियां हैं उनको निकालने के लिए मीडिया का बहुत बड़ा अहम रोल है। और वो जब वो उजागर करता है तो उन चीज़ों पे काम होता है और वो स्टेट या वो गवर्नमेंट उसको सीरियसली लेती है और उस पर अच्छे से काम करना शुरू हो जाती है।
जी काज़मी साहब, एक सवाल रहेगा आपसे, जब आपका टाइम था, मतलब आप जब काम करते थे जर्नलिज्म की फील्ड में आए, तो किस तरह का माहौल होता था फील्ड का?
अब मेरा टाइम तो आपका टाइम तो अलग अलग नहीं है, हम सब जवान लोग हैं। आप किसी को बोलेंगे कि आपका टाइम क्या था, देखिए चेंज चेंज 96 ऑनवर्ड्स इलेक्ट्रॉनिक मीडिया इंट्रोड्यूस हुआ इंडिया में, आप ठीक कहते हैं।
उस टाइम पे इतना मीडिया, इतनी मीडिया होती नहीं थी उस टाइम पे।
उसके पहले दूरदर्शन एक माध्यम था, या जलंधर टीवी यहाँ आता था और चित्रहार और एक फिल्म देखते थे हफ्ते में आप। बिल्कुल ठीक कहते हैं आप। देखिए आज जो पूरा वर्ल्ड है वो ग्लोबल वर्ल्ड आपके मोबाइल के अंदर छुप गया हुआ है। आप अमेरिका को भी हर मिनट सेकंड की रिपोर्ट जो है अपने मोबाइल से ले सकते हैं। सोशल मीडिया, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ने एक रेवोल्यूशन लाई पूरे वर्ल्ड में और उस रेवोल्यूशन के जो पॉजिटिव एस्पेक्ट्स हैं वो जो पॉजिटिव हैंड्स में वो टूल जाता है वो पॉजिटिवली यूज़ होता है और उसका फ़ायदा जो है हर उस बच्चे से बुज़ुर्ग को होता है जो जानता है कि इस सोशल मीडिया का दुरुपयोग नहीं करना है, इसका उपयोग कैसे करना है और उस उपयोग को सोसाइटी तक कैसे पहुंचाना है।
काज़मी साहब, एक सवाल रहेगा आपसे कि world press day, freedom day जो है वो मनाया जा रहा है, लेकिन अभी भी कहीं ना कहीं जो लोग होते हैं वो कहीं ना कहीं ये चीज़ बोलते हैं कि प्रेस वालों को जो है अभी फ्रीडम नहीं दी, दी गई है कि आप ये न्यूज़ चलाइए या ये कोई कंसेप्ट है इसको कवर कीजिए।
देखिए, जहाँ तक मैं समझता हूँ कि एक रिनाउंड डॉक्टर को ज़रूरत नहीं है अपने गाड़ी पे ये लिखने की मैं रिनाउंड डॉक्टर हूँ, उसके बाद पेशेंट अपने आप आ जाते हैं। और एक अच्छे जर्नलिस्ट को जो अच्छा काम करता है या अच्छा कंट्रीब्यूट करता है किसी नेशनल पेपर को या स्टेट लेवल के पेपर को या किसी सोशल मीडिया पे या एक अच्छा एंकर है किसी चैनल पे, तो उसको ज़रूरत नहीं है। उसका काम, उसकी जो, जो विश्वास है, जो मेहनत है, जो लगन है, वो अपने आप उसके फॉलोअर्स को बढ़ाती है। और जो लोग आया राम और गया राम की तरह जर्नलिज्म में भी आते हैं और वो, वो बूस्ट करके अपनी पोस्टों को या किसी तरह से वो दो तीन महीने हीरो बन जाते हैं, लेकिन वो सक्सीड नहीं कर पाते। सक्सीड वही करता है जो अपना काम चाहे कम करे लेकिन बड़ी ईमानदारी से, सच्चाई से करता है और अपने काम में वो सब शेड्स उभार के लाता है जिसकी ज़रूरत है और जिससे कि उस न्यूज़पेपर को, उस मीडिया हाउस को, उस इलेक्ट्रॉनिक चैनल को, उस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को, उस यूट्यूब को, उस सारे चैनल्स को जितने भी आज आप देख रहे हैं, उनको कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरह कोई ना कोई फ़ायदा होता है और उसका फ़ायदा समाज को भी होता है। और वो लोग जो हैं उनको ढूंढा जाता है, चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट हो, सेंटर हो या कोई पॉलिटिशियन हो, वो ढूंढता है कि वो जो पर्टिकुलर रिपोर्टर है या वो जो पर्टिकुलर कैमरामैन है वो उसके बिना जो है हमारी आ, काम नहीं चलने वाला, तो उसको कहीं ना कहीं से ढूंढ के लाइए। तो ये फ़र्क होता है एक नॉन प्रोफेशनल जर्नलिस्ट में और एक प्रोफेशनल जर्नलिस्ट में। तो हमें प्रोफेशनल जर्नलिस्ट को ज़्यादा से ज़्यादा बनाने की ज़रूरत है ताकि समाज जो है और अच्छी तरह आगे बढ़ सके और समाज में आपसी रवादारी, प्यार, मोहब्बत और एक प्रोफेशनल टच जो है सारे सेक्टर्स में वो उभर के सामने आ सके।
जी सर, आखिर में क्या मैसेज रहेगा, एक छोटा सा मैसेज।
देखिए सर, आपको भी मैंने कहा बहुत बहुत मुबारक है, आप यंग हैं, एनर्जेटिक हैं, बहुत मेहनती हैं।
और मैं आपसे भी रिक्वेस्ट करता हूँ, आपके चैनल से भी ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि हमें थॉरो प्रोफेशनल्स की ज़रूरत है। हमें नॉन प्रोफेशनल्स किसी भी फील्ड में जो हैं वो अपने आप को भी नुकसान करते हैं, उस पर्टिकुलर फील्ड को भी करते हैं और अल्टीमेटली समाज को भी कहीं ना कहीं परेशान करते हैं। हमें थॉरो प्रोफेशनल्स को इंट्रोड्यूस करना चाहिए, उनको इनकरेज करना चाहिए, उनका हाथ पकड़ के आगे चलाना चाहिए ताकि हम सब खुशहाल तरीके से अपने मुल्क में कंट्रीब्यूटर बने और डिस्ट्रॉयर ना बने। तो कंट्रीब्यूटर से मेरी मुराद है कि journalism is a profession like a ibadat and we should all do our profession like a ibadat. Thank you.
Thank you बहुत बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। तो ये थे हमारे साथ जम्मू के सीनियर जर्नलिस्ट Sohail Kazmi जी, जिनके साथ आज हमने प्रेस फ्रीडम डे पर जो है वो बात की। आपको कैसा लगा ये इंटरव्यू, आप हमारे कमेंट सेक्शन पर ज़रूर लिखिएगा। तब तक के लिए बने रहे आप A10 News के।